नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। आज का ये जो सेशन है ये बेस्ड होने वाला है Competition Community के द्वारा शुरू की जाने वाली ऑफलाइन क्लासेस पर। तो सबसे पहले तो आपको डेट नोट कर लेनी है कि ये जो क्लासेस है ये 15 मार्च से शुरू हो रही हैं। इस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि ये क्लासेस आपको किन किन शहरों में मिलने वाली हैं, इन क्लासेस की क्या क्या विशेषताएं होने वाली हैं, क्या क्या स्पेशलाइजेशन होने वाले हैं, इस पर हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। इसके अलावा हमारे साथ बहुत सारे ऐसे साथी जुड़ते रहे जिनसे हमें हमारी फ़ोन कॉल्स पर भी बात होती रही है, बहुत सारे ऐसे इंक्वायरीज भी आती रही हैं जिनमें हम गवर्नमेंट जॉब तो चाहते हैं लेकिन हमें कई बार पता नहीं होता कि किन किन सेक्टर्स में कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज आ रही हैं और ये एग्जाम कब कब होते हैं। तो इस पर भी विस्तृत रूप से आप सभी विद्यार्थियों को वीडियोज़ प्रोवाइड कराए जा चुके हैं कि किन किन सेक्टर में आप अपने गवर्नमेंट जॉब के सपने को पूरा कर सकते हैं, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कि टेंथ के बाद किन किन आप सेक्टर्स में जा सकते हैं, ट्वेल्थ के बाद किन किन आप एग्जाम्स के लिए जा सकते हैं और आफ्टर ग्रेजुएशन आप किन किन एग्जाम्स को टारगेट कर सकते हैं फॉर गवर्नमेंट जॉब्स। क्लियर? आज जो मुख्य रूप से हम लोग चर्चा करेंगे वो हम लोग बात करेंगे इन क्लासेस के स्पेशलाइजेशन पर कि Competition Community की तरफ से आप सभी विद्यार्थियों को क्या क्या स्पेशल Features प्रोवाइड कराए जाने वाले हैं इन क्लासेस के माध्यम से। तो चलिए जानते हैं Features. सबसे पहले यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बुक्स। ये बुक्स क्या है? तो जब भी कोई बच्चा किसी भी कोर्स के लिए एनरोल होता है, ठीक है, जब भी कोई बच्चा क्या करता है किसी भी पर्टिकुलर कोर्स के लिए एनरोल्ड होता है तो उसका जो सबसे पहला प्रश्न आता है कि सर कौन सी हमें बुक्स पढ़नी चाहिए, सर बता दीजिए किस राइटर की बुक ले तो हमारे लिए बेहतर होगा। तो यहाँ पर आपको एडिशनल किसी भी स्टडी मटेरियल की आवश्यकता नहीं होने वाली है, यानी जिस भी पर्टिकुलर कोर्स के लिए आप एनरोल्ड हो रहे हैं आपको उस कोर्स से संबंधित स्टडी मटेरियल Competition Community के द्वारा प्रोवाइड कराया जाने वाला है। तो ये टेंशन आप बिल्कुल अपने मन से निकाल दीजिए, हटा दीजिए। बात करेंगे अगले फीचर की। अगला फीचर यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है लैब फैसिलिटी। तो मुख्य रूप से हमने जिन एग्जाम्स की चर्चा करी, यानी कि बैंक की बात करें, एसएससी की बात करें या रेलवे की बात करें, ये सारे के सारे एग्जाम आपके ऑनलाइन मोड में कंडक्ट कराए जाते हैं। और जब होता क्या है कि जब हमारी पहले से प्रैक्टिस नहीं होती है तो कई बार हम जा रहे होते हैं, ऑप्शन लगाना होता है ए और माउस भाग रहा होता है बी पर, मार्क फॉर रिव्यू या इसके अलावा एडिशनल जो Features होते हैं जो कि हमें ऑनलाइन एग्जाम में लैंग्वेज कैसे चेंज करनी है, क्या क्या और, और एडिशनल फैसिलिटीज़ मिलती है हमें ऑनलाइन टेस्ट में, तो ये जब हम प्रैक्टिस करके जाते हैं तो कहीं ना कहीं जो हमारा स्पीड है वो बेहतर होता है। हमें कैसे टारगेट करना है, किस तरीके से हमारा अप्रोच होना चाहिए, किन सेक्शंस को हमें पहले अटेम्प्ट करना है, किन सेक्शंस को हमें बाद में अटेम्प्ट करना है, किस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए कितना टाइम लगना चाहिए, ये सभी हम पहले से क्या कर पाते हैं, निर्धारित कर पाते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है प्रैक्टिस। अब यहाँ पर ये लैब फैसिलिटी में मैं इन बातों को क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हमारे साथ जुड़े होंगे, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े होंगे, बहुत सारे ऐसे हमारे साथी जुड़ेंगे जिनके पास पर्सनल कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं होता है। तो क्या ऐसे बच्चे प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो बच्चे भी प्रैक्टिस कर पाएंगे जिनके पास पर्सनल कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है। वो बच्चे भी बेहतरीन तैयारी करके एग्जाम में जा पाएंगे और सिलेक्शन अपना सुनिश्चित कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पर आपको प्रोवाइड करा जाने वाला है लैब फैसिलिटी।
लैब के अंतर्गत आपको क्या मिलेंगे? कंप्यूटर्स मिलेंगे, आपको सिस्टम मिलेंगे, जहां पर बैठ करके आप एग्जाम हॉल का अनुभव ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर आपके साथ में दूसरे साथी भी बैठे हुए होंगे जो कि टेस्ट दे रहे होंगे। तो एक कंपटीशन का माहौल मिलेगा, एक हेल्दी एनवायरनमेंट मिलेगा आपको अपनी तैयारी करने के लिए। तो ये लैब फैसिलिटी भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाने वाली है। इसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं recorded video of every class. इसको हम लोग हाइब्रिड क्लासेस भी बोल सकते हैं। हाइब्रिड क्लासेस का मॉडल यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाने वाला है, यानी कि अगर कोई जेन्युइन रीज़न है और कारणवश आप ऑफलाइन क्लासेस नहीं अटेंड कर पा रहे तो इन क्लासेस का वीडियो लेक्चर आपको मिल जाने वाला है, जिसको आप Competition Community के मोबाइल ऐप पर लाइव भी देख सकते हैं और रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हैं। तो अगर आपके पास जेन्युइन रीज़न है तो भी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, उन क्लासेस के वीडियोज़ भी आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, उनको आप अपने घर से देख सकते हैं, या अगर आप इंगेज हैं किसी दूसरे एक्टिविटी में तो आप बाद में भी उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में देख सकते हैं। क्लियर? इसके बाद यहाँ पर सेपरेट डाउट क्लियरिंग सेशन है, यानी कि आपका कोई भी डाउट है, किसी क्वेश्चन को लेकर के कोई डाउट है, तो आप वन टू वन इंटरेक्शन के साथ, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वन टू वन इंटरेक्शन के साथ आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं, या आपकी कोई और भी क्वेरी है तो भी आप हमसे वन टू वन इंटरेक्ट हो सकते हैं। तो डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पर आपको अलग से प्रोवाइड कराया जाने वाला है। इसके साथ जब आपको फ्री बुक मिल रही है तो साथ में बुक रखने के लिए बैग भी मिलेगा। जब आपको लैब फैसिलिटी मिल रही है तो लैब फैसिलिटी के अलावा यहाँ पर आपको सेपरेट लाइब्रेरी भी मिलेगी। अब लाइब्रेरी के क्या बेनिफिट्स हैं, तो बहुत सारे ऐसे छात्र छात्राएं हमारे साथ में जुड़ेंगे, बहुत सारे ऐसे हमारे साथी जुड़ेंगे जो कि बाहर या दूसरे शहरों से आए हुए होंगे। अब वो ऐसे केस में क्या करते हैं कि पढ़ने के लिए दूसरे लाइब्रेरीज को ज्वाइन करते हैं। अब यहाँ पर लाइब्रेरी का जो सबसे इंपॉर्टेंट जो यहाँ पर रोल होने वाला है, जो बेनिफिट मिलने वाला है, वो ये हो, होने वाला है कि आपको बहुत सारे यहाँ पर दूसरे ऑथेंटिक सोर्सेस, बुक्स भी, स्टडी मटेरियल्स भी मिलने वाले हैं। यानी कि आपको एक स्टडी एरिया तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपको अध्ययन करने के लिए अध्ययन सामग्रियां भी प्रोवाइड कराई जाएंगी Competition Community की तरफ से। तो आप एड ऑन करके यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। यानी कि आपको जो लाइब्रेरी का एक्सपेंस है वो भी यहाँ पर आपको एडिशनल करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल पीसफुल एनवायरनमेंट में बैठ करके आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रख सकते हैं। क्लास वर्कशीट, अब जो भी आपने पढ़ा, जो भी आपने पढ़ा, जिस भी टॉपिक को आपने पढ़ा, तो उसके लिए आपको स्टडी मटेरियल तो दिया ही जा रहा था, वहाँ पर आपको एग्जाम्पल्स भी देखने को मिलेंगे, वहाँ पर आपको एक्सरसाइज भी देखने को मिलेगी, लेकिन इन सब के अलावा इन सब के अलावा आपको क्लास वर्कशीट भी दी जाएगी। आपने किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को कवर किया तो उस टॉपिक से रिलेटेड क्लास वर्कशीट भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, जहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है और इस पर मुख्य रूप से नज़र रखेंगे हम, यानी कि आप कितने क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, कहाँ डाउट हो रहा है, किन क्वेश्चंस को नहीं बना पा रहे हैं, नहीं बना पा रहे हैं तो उसका रीज़न क्या है, इस पर पूरी पूरी निगरानी रखते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं टेस्ट सीरीज़। तो क्लास के साथ साथ जब हम बात करते हैं इन एग्जाम्स की, तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, जैसे कि स्टडी मटेरियल हम बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा अलग अलग रिसोर्सेज से हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मुख्य रूप से हमें यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और टेस्ट सीरीज पर फोकस करना होता है। बचे हुए कुछ Features हैं जिसकी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है revision classes before each exam. मान लेते हैं कि बैंक पीओ की आपकी परीक्षा होने वाली है और बैंक पीओ की परीक्षा आज से पाँच दिन बाद है, तो परीक्षा से पाँच दिन पहले कुछ ऐसे आपको सेशंस प्रोवाइड कराए जाएंगे जिसमें आपके परीक्षा संबंधी जो प्रश्न होंगे वो देखने को मिलेंगे। उनको कैसे बनाना है, उसके अप्रोच, उसके स्ट्रेटेजी पर, किन सेक्शंस को कब अटेम्प्ट करना है, किस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए कितना टाइम देना है, इस पर हम लोग मुख्य रूप से चर्चा करते हुए आगे चलेंगे। यानी कि परीक्षा से पहले परीक्षा जैसा अनुभव प्रैक्टिस करके हमें परीक्षा केंद्र पे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्मार्ट क्लास फैसिलिटीज। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्लासेस हाइब्रिड आपको मिलने वाली है, जहाँ पर आपको क्लासेस की रिकॉर्डेड वीडियोस भी प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो ये जो क्लासेस होंगी ये स्मार्ट क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। हाईली एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी मेंबर्स, यानी कि यहाँ पर जो भी आपको फैकल्टीज कोई भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट डील करने वाले हैं, कोई भी पर्टिकुलर आपको कंटेंट डिलीवर करने वाले हैं, वो सभी अपने क्षेत्र के एक्सपर्ट फैकल्टीज़ हैं, हाईली एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज़ हैं। तो इस चीज़ की बिल्कुल भी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा वीकली टेस्ट, ठीक है, एवरी सैटरडे, हफ्ते भर में जो कुछ पढ़ा, एक तो आपको मिल रहा है यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए क्लास वर्कशीट, और दूसरा मिल रहा है आपको यहाँ पर वीकली टेस्ट, यानी कि आप अपना प्रोग्रेस खुद देख पाएंगे, खुद इस बात को आप एनालाइज कर पाएंगे। इसके अलावा इसके अलावा यहाँ पर एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी, यानी कि जिस भी पर्टिकुलर आप कोर्स के लिए एनरोल्ड होते हैं उस कोर्स को ध्यान में रखते हुए, उस EXAMINATION को ध्यान में रखते हुए उसमें पूछे जाने वाले प्रश्नों का लेवल क्या है, उसमें पूछे जाने वाले कंटेंट्स क्या होने वाले हैं, उन पर बेस्ड ये पूरी की पूरी स्टडी होने वाली है। तो इस चीज़ के लिए भी आपको बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इंटरव्यू प्रिपरेशन, मान लेते हैं आपने बैंक पीओ का एग्जाम दिया, आपने प्री क्रैक किया, आपने मेंस क्रैक किया। अब मेंस के लिए, इंटरव्यू के लिए भी आपको कहीं अलग से भटकने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए भी अलग से आपको एक एक्सपर्ट्स का पैनल मिलेगा जो कि आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन कराएगा। यानी कि ओवरऑल फैसिलिटीज आपको एक ही जगह मिलने वाली है। तो अब आपको यहाँ पर नोट करना है कि ये फैसिलिटीज़ आपको किन किन जगहों पर मिलने वाली है। सबसे पहले BILASPUR, अगर आप BILASPUR या इसके आसपास के एरिया से बिलोंग करते हैं या आप BILASPUR में आकर के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप प्रेफर कर सकते हैं हमारे BILASPUR सेंटर को। इसी प्रकार अगर आप RAIPUR जाकर के प्रिपरेशन करना चाहते हैं या RAIPUR में आप रहते हैं तो RAIPUR में भी ये सारी की सारी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड कराई जाने वाली है। इन दो मुख्य शहरों के अलावा आपको DURG और RAJNANDGAON में भी Competition Community के OFFLINE CENTERS मिलने वाले हैं, जहां पर आप हमारे साथ जुड़ करके बैंक SSC और रेलवे की तैयारी कर सकते हैं। तो I hope कि ये जो इन्फॉर्मेशन है इसको आप अपने दोस्तों तक, अपने साथियों तक पहुंचाएंगे, साझा करेंगे और आपकी जो भी क्वेरीज हैं आप दिए गए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर हमें कॉल करके जो भी आपकी क्वेरीज हैं उसको आप पूछ सकते हैं और साथ ही साथ दिए गए link पर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं आज ही, ठीक है। तो इसके अलावा जो भी आपकी क्वायरीज होंगी, जैसे कि मैंने कहा फीस से रिलेटेड या कुछ और भी आपकी क्वायरीज है, तो आप बिल्कुल हमसे कांटेक्ट करके डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी आगे नोटिफिकेशन होंगे, जो भी अपडेट्स होंगे, उसको वीडियो के माध्यम से आप सभी साथियों तक पहुंचाया जाएगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन और अमेजिंग अनाउंसमेंट्स के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.